तो दोस्तों आज 21 सितंबर 2022 मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था। जहां पे आज NIFTY क्लोजिंग दिया 17,718 पॉइंट पे, ऑलमोस्ट आधा परसेंट से ज़्यादा गिरावट के साथ। आज की डेट पे बेसिकली एफएमसीजी सेक्टर को छोड़ के सारी सेक्टर में हमें कम ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। स्पेशली बात करें NIFTY का दो बड़े वेटेज वाला सेक्टर, एक हो गया आपका आईटी सेक्टर, दूसरा हो गया बैंक NIFTY। आईटी सेक्टर जहाँ पे 0.66% गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया, दूसरी ओर में बैंक NIFTY भी 0.64% गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। यानी दो इंपॉर्टेंट सेक्टर आज NIFTY को सपोर्ट नहीं दिया, तो डेफिनेटली यहाँ पे NIFTY के अंदर गिरावट तो तय था। बाकी सेक्टर की बात करें तो बाकी सेक्टर में भी कोई बहुत बड़ा तेज़ी देखने को नहीं मिला, बल्कि गिरावट देखने को मिला। जैसे कि NIFTY ऑटो के अंदर भी गिरावट हुआ, नॉन बैंकिंग सेक्टर के अंदर भी गिरावट देखने को मिला, मीडिया सेक्टर, मेटल सेक्टर तो आज बुरी तरह से गिरा, ऑलमोस्ट 2% के ऊपर। बाकी फार्मा सेक्टर के अंदर भी भारी भरकम गिरावट रहा, पीएसयू बैंक, प्राइवेट बैंक, उसके साथ साथ रियलिटी सेक्टर, हर एक सेक्टर में दोस्तों आज कम ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिला। और उसके पीछे जो मेन रीज़न है, फाइनली दोस्तों आज वो दिन आ चुका है जिसके लिए लोग इतना ज़्यादा वेट कर रहा था, इंतज़ार कर रहा था। अब मैं आपको सीधा सीधा अपडेट दे देता हूँ कि आज कितने बजे पे आउटकम निकलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो FOMC MEETING जो कि लास्ट दो दिन से चल रहा था, ट्वेंटी सितंबर से शुरू हुआ था, आज ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को इसका आउटकम निकलेगा। यूएसए का जो कैपिटल है वाशिंगटन डीसी के टाइम के अनुसार दो बजे के आसपास, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार रात साढ़े ग्यारह बजे पे दोस्तों आपका आउटकम मिल जाएगा। चैनल के साथ जुड़े रहना, मैं आपको उस टाइम पे एक कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू अपडेट दे दूंगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और उसके पहले दोस्तों ऑब्वियसली यूएस मार्केट तो ओपन हो ही जाएगा, तो ऑब्वियसली वहाँ पे भी आपको थोड़ा बहुत पता चल जाएगा कि मार्केट का ट्रेंड आज कैसे होगा। एनीवे, अभी अगर हम बात करें यूरोपियन मार्केट थोड़ा बहुत हमें पॉजिटिव देखने को मिला, जहाँ पे डैक्स के अंदर थोड़ा बहुत मामूली सा गिरावट, एफ टी एस ई हंड्रेड के अंदर भी लगभग एक परसेंट के आसपास तेज़ी, सी एस ई फोर्टी के अंदर भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव, यूरो स्टॉक्स फिफ्टी भी फ्लैट चल रहा है, कोई बहुत बड़ा तेज़ी नहीं। F T S E M I B के अंदर भी zero point seven six percent के आसपास तेज़ी, आई बी एक्स थर्टी फाइव के अंदर एकदम फ्लैट। बाकी बात करें nifty 50 फ्यूचर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आज जहाँ पे nifty 50 क्लोजिंग दिया यानी सत्रह हज़ार सात सौ अठारह पॉइंट पे, अभी nifty 50 फ्यूचर कहीं ना कहीं उसी लेवल के आसपास हमें देखने को मिला और काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल हमें देखने को मिला। मतलब हर एक सेकेंड पे दोस्तों प्राइस मूवमेंट बहुत ही ऊपर नीचे हमें देखने को मिला। साथ ही साथ डॉलर इंडेक्स दोस्तों बहुत ही ऊपर पहुंच चुका है, जो कि अनएक्सपेक्टेड है। बट फाइनली अगर हम बात करें जो एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहा था कि FOMC MEETING के दौरान लगभग 75 बीपीएस से लेकर 100 बीपीएस तक, तो ऐसा अगर हुआ डेफिनेटली उस केस में आई थिंक यहाँ पे यूएस मार्केट के अंदर पॉजिटिव रिस्पांस आने का ही चांस है, क्योंकि लास्ट कुछ हफ्तों से मार्केट भी थोड़ा प्रिपेयर हो रहा था, मार्केट भी थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर रहा था, जिस वजह से अभी तो फिलहाल प्री मार्केट चल रहा है तो आपको पता नहीं लगेगा, इसका अपडेट मैं आपको दे दूंगा। कमोडिटी मार्केट की बात करें तो कमोडिटी मार्केट के अंदर भारी भरकम तेज़ी, जैसे कि ब्रेंट क्रूड के अंदर आज की डेट पे दो परसेंट की तेज़ी, क्रूड ऑयल के अंदर भी लगभग दो परसेंट के आसपास तेज़ी। और बुरी खबर यह है कि इंडियन करेंसी फिर से हमें जो वैल्यूएशन गिरता हुआ नजर आया। जैसे कि देखिए कुछ टाइम पहले ही मैं जब ट्रैक करा था यहाँ पे 80 रुपीज़ के आसपास पहुँच गया था एक डॉलर के अगेंस्ट में, अभी थोड़ा बहुत कम हुआ है, 79.93 के आसपास चल रहा है एक डॉलर के अगेंस्ट में। दूसरे अगर हम बात करें दोस्तों Dow Jones फ्यूचर, तो Dow Jones फ्यूचर फिलहाल हमें पॉजिटिव देखने को मिला, बट कब तक मिलेगा मालूम नहीं। आई थिंक यहाँ पे अगर आ, मेरा जो एनालाइज है उसके अकॉर्डिंग 75 से लेकर अगर 100 बीपीएस तक आ गया, इफ मतलब यहाँ पे जो repo rate hike हो गया, तो उस केस में आज Dow Jones या Nasdaq के अंदर भारी भरकम तेज़ी होने का सबसे ज़्यादा चांस है। क्योंकि लास्ट एक हफ्ते की बात करें तो आप देख सकते हो, स्पेशली अगर हम बात करें Dow Jones या पूरा पूरा यूएस मार्केट के अंदर ही भारी भरकम गिरावट हुआ। स्पेशली अगर हम बात करें एक महीने पे, आप देख सकते हो एक महीने पे जो यहाँ पे Dow Jones का हाल था वो एकदम नेगेटिव ही था। तो जिस वजह से मार्केट पहले से ये सारे चीज़ के लिए प्रिपेयर हो गया था। हो सकता है कि आज अगर 75 से लेकर 100 बीपीएस भगवान करे उतना ही हो जाए, उससे ज़्यादा ना करे repo rate hike, ठीक है। अगर इतना हो गया तो मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव मोमेंटम आ सकता है और उसका इंपैक्ट हमें कल जब इंडियन मार्केट ओपन होगा डेफिनेटली आपको पॉजिटिवली यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब चलिए मैं आपको सीधा सीधा चार्ट पैटर्न को लेके चलता हूँ। कल के लिए स्ट्रैटेजी बता दूंगा, जो कि लास्ट डे आपको बताया था। जो लोग आज की डेट पे इसी लेवल पे जैसे कि मैं आपको कहा था बैंक NIFTY के अंदर पुट बाई करने के लिए जब इकतालीस हज़ार ढाई सौ का लेवल ब्रेक होगा, जो लोग शुरुआत के समय पे बाई किया था पुट, उस उसके बाद हमने देखा लगभग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ पॉइंट के आसपास बड़ा ट्रेड मिल गया था, आराम से प्रॉफिट बुकिंग करके निकलने का मौका था। तो जिस वजह से हमेशा मैं आपको बोलता हूँ जो सेकेंड पार्ट होता है इस वीडियो का वो डेफिनेटली आप दोस्तों ध्यान से सुनना और ऑब्जर्व करना। अब चलिए मैं आपको सीधा सीधा कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं nifty 50 का, जो कि आज इंट्राडे का कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न को ध्यान से देखना। NIFTY आज ऑलमोस्ट पैरेलली ओपन हुआ था, मतलब फ्लैट ओपन हुआ था, कोई बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन देखने को नहीं मिला, बट शुरुआत के समय पे बहुत लोगों को फंसाया था। तो यहाँ पे बेसिकली फंस जाता है कौन, बिगिनर्स, क्योंकि बिगिनर्स को लगता है कि शुरू के 10-15 मिनट पे ऊपर की तरफ गया मतलब आज भी ये ऊपर जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं, हमेशा आपको लेवल को पकड़ के प्ले करना चाहिए। तो यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा बहुत पीक लगा के एकदम नीचे आ गया था, फिर देखिए थोड़ा ऊपर गया, यहाँ पे भी बहुत लोग फंसा था, बहुत लोगों को लगा था कि चलो यहाँ से ऊपर निकल जाएगा, बट ऐसा हुआ नहीं, फिर से एकदम से गिरावट देखने को मिला। और उसके पीछे जो मेन रीज़न है आईटी सेक्टर और बैंकिंग यानी बैंक NIFTY, उसके ऊपर भी हम चलेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कल के लिए क्या स्ट्रेटजी आपका बन सकता है। तो देखिए यहाँ पे लास्ट कुछ दिन का अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो लोअर साइड में कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, जो कि इसके पहले भी सपोर्ट दिया था, जो लास्ट टाइम पे मैं आपको यहाँ पे बताया था NIFTY के लिए जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है सत्रह हज़ार पाँच सौ, जो कि उसके पहले भी यहाँ पे आप देख सकते हो स्ट्रांगली सपोर्ट किया, उसके बाद ही NIFTY के अंदर एकदम से तेज़ी अठारह हज़ार क्रॉस किया था और उसके बाद लगातार गिरावट। अभी देखिए मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे एडजस्टमेंट हो चुका है। तो फिलहाल अगर हम बात करें NIFTY के लिए, अगर कल इन केस अगर गैप गैप डाउन ओपनिंग होता है तो उस केस में आपको बोलूँगा अगर सत्रह हज़ार पाँच सौ या सत्रह हज़ार चार सौ पचास के आसपास आपको मिल जाता है NIFTY, तो उस केस में आप कॉल बाई करना, ठीक है, कॉल बाई करना, ध्यान से सुनना, उसी ले, इसी लेवल के आसपास मिल गया तो कॉल बाई करना। इन केस अगर फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने का चांस ही बहुत कम है, क्योंकि या तो इस पार जाएगा या तो उस पार जाएगा, मतलब या तो गैप अप होगा या गैप डाउन होगा। अगर गैप अप होता है तो उस केस में मैं बोलूँगा शुरुआत के समय पे कोई ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है, पहले आप जो मार्केट की जो रूप है उसको पहले समझिए चीज़ों को, ठीक, उसके बाद यहाँ पे आप ट्रेड लेना उसके अकॉर्डिंग। तो फिलहाल अगर हम बात करें फ्लैट ओपन होने का तो चांस नहीं है, गैप अप ओपनिंग होने से ऊपर की तरफ NIFTY एक बार तो कोशिश जरूर करेगा कि अठारह हज़ार की लेवल फिर से ब्रेक करने के लिए। इनकेस अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है तो यहाँ पे स्ट्रांगली सपोर्ट है, यहाँ पे सपोर्ट लग के फिर से थोड़ा बहुत यहाँ पे रिकवर होने का चांस है, जिस वजह से ऑलमोस्ट सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का आसपास आपको जो कि एक बढ़िया ट्रेड मिल जाएगा। अब बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, कल सिर्फ और सिर्फ ना आपको FOMC MEETING का आउटकम का जो इंपैक्ट वो मिलेगा, बट साथ साथ दोस्तों कल वीकली एक्सपायरी भी है, ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। कल वीकली एक्सपायरी भी है, जिस वजह से मार्केट हाईली वॉलेटाइल रहेगा, मतलब हाईली वॉलेटाइल। अगर आप बिगिनर्स हो मैं आपको बोलूँगा आप कल मार्केट से दूर रखिए, मतलब स्पेशली जो कि यहाँ पे एफ एन ओ ट्रेडिंग से दूर रहिए, ठीक है। स्पेशली मैं बिगिनर्स को यहाँ पे रिकमेंड करूँगा। बैंक NIFTY की बात करें तो बैंक NIFTY कल वाइटल रोल प्ले करेगा। आज लोअर साइड में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला इकतालीस हज़ार नौ सौ पे। बहुत लोग आज इसी लेवल के आसपास फंसा था ऊपर की तरफ, जैसे कि लास्ट डे आप अगर इस चैनल को फॉलो करते हुए आपको मालूम होगा, लास्ट डे वीडियो में मैं आपको कहा था कि जैसे ही निफ्ट, बैंक NIFTY जो है इकतालीस हज़ार ढाई सौ का लेवल ब्रेक करेगा, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा था ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह बजे के आसपास ब्रेक किया था इस लेवल को देखिए, और वहाँ से आपको एक बढ़िया पुट बाई करने के लिए बोला था। और यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा इतना लंबा चौड़ा एक बहुत बड़ा ट्रेड मिल गया था, मतलब समझ सकते हो इकतालीस हज़ार ढाई सौ से लेके पूरा का पूरा चालीस हज़ार नौ सौ तक ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ पॉइंट का एक बढ़िया ट्रेड। आप अगर साढ़े तीन सौ छोड़िए उसमें से दो सौ टोटल 200 पॉइंट में निकाल लिया होता आज की डेट पे बढ़िया प्रॉफिट में है। एनीवे जो लोग निकाल लिया तो आज की डेट पे बढ़िया प्रॉफिट हो गया। अगर आपको बिलीव नहीं है तो कल का वो वीडियो आप चाहे तो देख सकते हो। उसके बाद NIFTY के अंदर मतलब बैंक NIFTY के अंदर थोड़ा बहुत पॉजिटिव इसलिए देखने को मिला क्योंकि Dow Jones फ्यूचर जो था शुरुआत के समय पे नेगेटिव में चला था, जिस वजह से उस टाइम पे गिरावट हुआ था। उसके बाद Dow Jones फ्यूचर जैसे ही पॉजिटिव में आया तुरंत देखिए यहाँ पे भी यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल गया। बट ऊपर की तरफ हमने देखा आज की डेट पे जो कि वही जो सेम पॉइंट मैं आपको लास्ट डे बताया था इकतालीस हज़ार ढाई सौ, उसी लेवल के आसपास जो कि रेजिस्टेंस फेस किया। तो कल के लिए मैं बोलूँगा बैंक NIFTY के लिए दो इंपॉर्टेंट पॉइंट होने जा रहा है। लोअर साइड की इकतालीस हज़ार आठ सौ से लेके इकतालीस हज़ार नौ सौ, ये इंपॉर्टेंट लेवल हो गया जो कि बैंक NIFTY इसी लेवल के आसपास ओपन होने पे मैं आपको बोलूँगा रुक जाइए, आगे बढ़िए, यहाँ पे मत बढ़िए, मतलब शुरू में एकदम ट्रेड मत लेना। इन केस अगर ऐसा ना हो के, ठीक है, गैप अप ओपनिंग होता है, यानी यूएस मार्केट समझ लीजिए कि आज रात में पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, bank Nifty gap up opening दिया, तो उस केस में जो मेन इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा ये लेवल जो कि कुछ दिन पहले हमने देखा था, जो कि बैंक NIFTY अपना ऑल टाइम हाई टच किया, ऑलमोस्ट उसका नंबर निकाल कर है इकतालीस हज़ार साढ़े छः सौ के अराउंड। तो इस लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। इसी लेवल अगर क्रॉस करके ऊपर चला गया तो ऊपर काफ़ी तक जा सकता है, ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो बयालीस हज़ार की आइटम जरूर लेगा बैंक NIFTY कल, ऐसा अगर हुआ तो। तो उस केस में ये लेवल जब ब्रेक करेगा इकतालीस हज़ार छः सौ पचास का, डेफिनेटली उस केस में आप एक कॉल का ऑप्शन बाई कर सकते हो, लगभग बयालीस हज़ार ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ पॉइंट का यहाँ पे भी आपको एक बढ़िया जो कि ट्रेड मिल जाएगा। बाकी दोस्तों शाम में एक बार आपको मैं अपडेट दे दूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, चैनल के साथ जुड़े रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।